नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हत्थाजोड़ी, जिसे हत्थाजोड़ी भी कहते हैं। एक औषधि होती है और ये जो है बहुत ही फायदेमंद है और तांत्रिक प्रयोगों में बहुत ही कारगर भी होती है, इसलिए आज मैं उसी के बारे में ही आपसे बात करता हूँ। इसको जो है विभिन्न नामों से जो है नाम जाना जाता है, जैसे हथजोड़ी, हथजुड़ी, हस्तजोड़ी, हथजोरिया, दुहथिया, भुजयुग्म। परंतु सबसे ज़्यादा जो इसका प्रचलित नाम है वो हत्थाजोड़ी या हथजोड़ी कहा जाता है। इसको जो है फारसी या उर्दू में जो है बखूर मरियम, ईरानी में जो इसको है चुबक उशान और चुबक उशान उशनान जो है ये कहा जाता है। लैटिन भाषा में इसको जो है साइक्लेमेन परसिकम कहते हैं। ये जो है एक प्रकार की जड़ी जो है पौधे की जड़ है, परंतु अपनी अद्भुत जो है रूपाकृति और विचित्र संरचना के कारण जो है कोई खिलौना जैसा जो है दिखने में लगती है, जिसके निर्माण में बारीकी और क्रमबद्धता से जो है सौंदर्य रूप से बनाया गया हो ऐसी लगती है। यदि हथजोड़ी निर्दोष हो और शुभ मुहूर्त में लाई जाए और विधिवत पूजन कर सिद्ध कर ली जाए तो इससे भौतिक जगत की अनेक कठिनाइयों और समस्याओं को दूर किया जा सकता है। हथजोड़ी का पौधा जो है वो सभी जगह आसानी से मिल जाता है, लेकिन मध्य प्रदेश और राजस्थान के कुछ भागों में में ये जो काफ़ी मात्रा में मिलता है। वहाँ आप इस पौधे को बिरवा कहते हैं। हालांकि यह पौधा वैसे तो कहीं भी मिल सकता है, लेकिन फिर भी यह एक दुर्लभ जो है वनस्पति कही जाती है। जड़ी बूटी के जो विक्रेता होते हैं, सपेरे, तांत्रिक और वन्य जातियों के जो लोग हैं, से बात करने पर ये जो है आपको मिल सकती है। पहले ये बहुत सस्ती मिलती थी, परंतु पुस्तकों द्वारा इसकी जो है महिमा और गुणवान जब से किया गया तब से जो है इसको बेचने वाले अब चतुर हो गए हैं, अब इसको जो है कीमत ज़्यादा इसकी वसूलने लगे हैं। ये भारत के बाहर जो है ईरान में, फ्रांस में, जर्मनी में भी पाई जाती है। वनस्पति होने के कारण जो है औषधि प्रभाव तो इसमें है ही, लेकिन तांत्रिकों में भी इसकी जो है काफ़ी मान्यता है। ये जो है एक पौधे के जो पत्ते एक ओर से हरे और पीठ की ओर से जो है सफ़ेद होते हैं। इसमें रोमावली भी होती है। पौधे की टहनी पर गुलाबी रंग का फूल होता है, परंतु किसी किसी पौधे पर नीले रंग के फूल भी पाए जाते हैं। यह पौधा प्रायः झाड़ियों के मध्य उगता है और भीगी जमीन के लिए जो है अनुकूल होता है।
इसकी जड़ जो है शकरकंद जैसी गोलाई लिए होती है, जो काले रंग की हो जाती है। इसी जड़ से कोई शाखा निकलकर हत्थाजोड़ी का रूप जो है ले लेती है। जो है बंद मुट्ठी के आकार की जो है अंगुल, जो अंगुलियाँ इसको के रूप में दिखाई पड़ती है, इसीलिए इसको हत्थाजोड़ी कहते हैं। इस पौधे की जड़ में इसकी जो दो शाखाएँ दोनों हाथ फैलाए सीधी रेखा में जो है प्रतीत होती है। जानकार लोग इसे खोदकर उसी गीली हरी मुलायम स्थिति में दोनों भुजाओं को समेटकर एक में मिला देते हैं। इस तरह दोनों ही दाईं बाईं फैली हुई भुजाएँ सामने एक सीध में आकर अंजलि रूप में बद्ध हो जाती है। दोनों हाथों में हथेलियाँ और उन पर अंगुलियाँ होती है। ये अंगुलियाँ भीतर की ओर मुड़ी हुई और मुट्ठी बंद होती हैं। यह दृश्य बड़ा सुंदर और कौतूहलकारी दिखाई होता है। यह असली हत्थाजोड़ी जो विभिन्न तांत्रिक प्रयोगों के लिए विख्यात मानी जाती है। ये बात अलग है कि जलवायु और मिट्टी के भेद से विभिन्न स्थानों की हत्था जोड़ियों में समानता होते हुए भी आकार और रंग में अंतर होता है। जिस प्रकार से हर आदमी का चेहरा भिन्नता लिए होता है, वैसे ही हर हत्था जोड़ी की जो बनावट है वो कुछ ना कुछ जो है उसमें भिन्नता मिलती है। हाथ जोड़ी आकार में भले ही छोटी हो या बड़ी हो, लेकिन सुडौल, संपूर्ण, पुष्ट और गौरवर्ण, आभायुक्त, आकर्षक और सुदृढ़ उसकी होनी चाहिए। छिन्न, भग्न, टूटी फूटी या इस तरह की जो होती है उसको जो है बेकार माना जाता है, उसका प्रयोग करना भी नहीं चाहिए। हाथ जोड़ी जो है पानी में भीगने पर जो है खराब हो जाती है, अतः इसे जो है पानी से जो है बचाना चाहिए। हाथ जोड़ी को जो है किसी शुभ मुहूर्त में विधिवत निमंत्रण देकर ले आना चाहिए, क्योंकि इसका पौधा सर्वसुलभ नहीं होता है। इसको अन्य लोग जैसे जनजाति, जंगली जातियों, पंसारियों, तांत्रिकों आदि से खरीद कर लाना पड़ता है। अतः इसके लिए यही उचित उपाय उचित है कि जब यह मिल जाए तब खरीद कर ले आए और उसे पूजा घर में रख दें और फिर किसी शुभ मुहूर्त में इसका पूजन करना चाहिए। अच्छा, पूजन विधि इसकी क्या क्या है? किसी रवि पुष्य योग के दिन प्रातः नहा धोकर शुद्ध स्थान पर बैठे, फिर हाथ जोड़ी को किसी गीले कपड़े से पोंछ दें या पानी से धोने के बाद सूखे कपड़े से पोंछें। फिर उसे लाल रंग के कपड़े पर रखें और फिर उस पर जो है सिंदूर, कप चावल, कपूर, लौंग, इलायची आदि चढ़ाएँ। लाल फूल और लाल चंदन भी आप जो है इस पर चढ़ा सकते हैं। इसके बाद जो है लोबान की धूप दें और आरती उतारें। इसके पश्चात कोई सिक्का चढ़ाकर इसके मंत्र का जप करें। जप संख्या कम से कम जो है ग्यारह माला होनी चाहिए और यदि संभव ना हो सके तो इसके लिए अधिक, इससे भी अधिक आप जप कर सकते हैं। जप जप जब पूरा कर लें तो हवन सामग्री में गुग्गल मिलाकर जो है लोबान से ही पुनः मंत्र पढ़ते हुए आहुति दें और हवन करें। इस प्रकार 21 बार आहुति देनी चाहिए। हवन पूरा हो चुकने के बाद हाथ जोड़ी को जो है उठाकर रखें और फिर कहीं एक या अधिक बालिकाओं को जो है इसके लिए बाद में आप भोजन करा दें, उन्हें दक्षिणा दें। बालिकाओं गरीब होनी चाहिए और और जो है इससे जो है हत्थाजोड़ी जो है प्रभावशाली हो जाता है। इस जड़ी का सर्वाधिक प्रभाव जो है सम्मोहनशीलता में प्रयोग होता है। इसे लेकर कहीं भी जाएं उसका विरोध नहीं होता, ऐसा माना जाता है। संबंधित मनुष्य उसके अनुकूल आचरण और व्यवहार करने लगते हैं। इस जड़ी के इसी प्रयोग को जो है सम्मोहनशीलता कारण इसे बहुत से लोग प्रेम संबंधी मामलों में भी प्रयोग करते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात ऐसी कि ऐसे मामलों में इसका केवल सदुपयोग ही करना चाहिए, दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। यदि किसी पुरुष की अपनी पत्नी से अनबन रहती हो या फिर किसी स्त्री की अपने पति से अनबन रहती हो, तब इसका प्रयोग करना चाहिए। किसी अन्य स्त्री या पुरुष को आकर्षित करने के लिए इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसे प्रयोग को दुरुपयोग माना जाएगा और दुरुपयोग करेगा तो दंड तो भोगना ही पड़ेगा। सम्मोहन और वशीकरण के अतिरिक्त इसका प्रयोग धन वृद्धि, सुरक्षा के लिए भी किया जाता है। अब मंत्र मैं बता दूं, हत्थाजोड़ी में जो चामुंडा देवी का जो है वास होता है कि माता जो दुर्गा का रूप है चामुंडा देवी, वास्तव में इनको है चंडी, चंडिका, चामुंडा, काली, ये सब इन्हीं शक्ति के विभिन्न नाम है। इनमें से किसी भी शक्ति की साधना करेंगे तो माता दुर्गा की असीम कृपा आप पे होगी। लेकिन हत्थाजोड़ी के लिए जो है मूल रूप से चामुंडा देवी यानी महाकाली की जो है मंत्र जो है विशेष प्रभावी माने जाते हैं। और इस प्रकार के मंत्रों का वर्णन यहाँ पर मैं करके बता रहा हूं आपको। ध्यान रखें कि सारी साधना एकांत में और गुप्त तरीके से होनी चाहिए, तो कोई भी ना देख पाए। ये बहुत स्पेशल चीज होनी चाहिए, इस बात का विशेष हमेशा ध्यान रखना चाहिए। इस तरह के जब भी प्रयोग किए जाएं तो इतने इतने गोपनीय तरीके से किए जाएं, कोई भी ना जान पाए, कोई भी नहीं। तो मंत्र हैं ओम चामुंडाय नमः, या फिर कह सकते हैं ओम नमः चंडिकाय नमः, ओम कालिकाय नमः, ओम किली किली स्वाहा। इनमें से कोई भी एक मंत्र आप जो है यूज कर सकते हैं उसका। अब तांत्रिक प्रयोग क्या क्या करेंगे आप? धन वृद्धि के लिए सबसे पहले जो है हत्थाजोड़ी की विधिवत पूजा करके उसे एक डिब्बी में आपको रख लेना है। बाद में प्रतिदिन पूजा के समय इसे सामने रखकर धूप दीप दें, इस पर कोई एक सिक्का चढ़ा दें और फिर ओम चामुंडाय धनम देही मंत्र का 108 बार यानी एक माला जाप करें। जब साधना के दिनों में संयम से रहना चाहिए। थोड़े दिनों की साधना से ही आर्थिक परिवर्तन दृष्टिगोचर आपको होने लगेगा। शत्रुओं से सुरक्षा के लिए भी यह साधना जो है उपयोगी मानी जाती है। अब शत्रुओं से सुरक्षा के लिए क्या और कर सकते हैं? पहले हाथ जोड़ी की जो विधिवत पूजा करने के बाद इसे एक डिब्बी में आपको रख लें। बाद में प्रतिदिन पूजा के समय इसे सामने रखकर धूप दीप और ओम महाकाल्ये नमः मंत्र का 108 बार यानी एक माला माला जो है जप करें। जब साधना के दिनों में संयम से रहें, इस साधना को करते ही शत्रुओं की से आपसी की सुरक्षा अवश्य होगी। वशीकरण के लिए क्या करेंगे?
हत्थाजोड़ी की जो विधिवत पूजा करके इसे एक डिब्बी में रखने के बाद प्रतिदिन पूजा के समय इसे अपने सामने रखकर धूप दीप दें और ओम चामुंडा देव्ये और उसके आगे उसका नाम लेना है आपको। फिर फिर बोलना है मे वश्यम कुरु कुरु स्वाहा, यानी जैसे अमुक मैं किसी व्यक्ति का नाम अमुक है, मैं बता रहा हूं तो कैसे आपको जपना है, ओम चामुंडा देव्ये अमुकम मे वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का 108 बार यानी एक माला जाप करें। यहाँ उस व्यक्ति का जो है नाम लेना है, जहां अमुक मैं बोल रहा हूं वहां पे आपको उसका नाम लेना है, वो धीरे धीरे आपके वश में आने लगेगा। हत्थाजोड़ी को उपरोक्त मंत्र से सिद्ध करके उसका एक टुकड़ा किसी ताबीज में रखकर अपने गले में धारण कर लें। इससे देखने से भी व्यक्ति को वशीकरण होगा। अब बात करते हैं इसके औषधीय प्रयोगों के बारे में। तो अगर आपको कब्ज रहता है यानी पेट साफ नहीं होता है तो हाथ जोड़ी को पीस कर लेप बनाएं और प्रातःकाल इस लेप को अपने पेट पर चुपड़कर कुछ समय तक लेटे रहें। इस प्रभाव से थोड़ी देर में दस्त खुलकर होगा और कब्ज में आराम आएगा। आवश्यकता होने पर इसका प्रयोग दो चार दिन लगातार कर सकते हैं, लेकिन अधिक दिनों तक इसे नहीं करना चाहिए। मूत्रावरोध होने पर यानी कि आपकी अगर पेशाब बंद हो रही हो तो किसी भी कारण से यदि पेशाब बंद हो जाए तो हथजोड़ी को पानी में घिसकर इसका लेप नाभि से पेडू तक यानी मूत्राशय के ऊपर तक करें। इसके प्रभाव से मूत्रावरोध दूर हो जाएगा और पेशाब भी खुल के होने लगेगा। मासिक धर्म धर्म संबंधी विकारों के लिए आप जब अगर मासिक धर्म बिगड़ जाए या कम मात्रा में हो या रुक जाए तो स्थिति में हत्थाजोड़ी का जो चूर्ण है उसे बनाकर किसी कपड़े में लपेट लें और उसकी बहुत सी पोटली बना लें। उस पोटली को अपनी जननेंद्रिय यानी योनि में रखें। कुछ समय बाद पोटली को निकाल फेंकें, इससे मासिक धर्म जो है खुलकर होने लगेगा। प्रसव सुविधाजनक होने होने के लिए यदि प्रसव काल में किसी महिला को कष्ट हो रहा हो तो हथजोड़ी को पानी में घिसकर चंदन की भांति लेप तैयार बनाएं और इस लेप को उस स्त्री की नाभि पर अथवा नाभि से पेट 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 और पेडू तक के पूरे क्षेत्र पर इसको चुपड़ दें। इसके प्रभाव से जो है प्रसव बिना कष्ट के हो जाएगा। गर्भ निवारण या गर्भपात के लिए अगर हथजोड़ी की चूर्ण का सेवन करने से जो है गर्भिणी का जो पेट है जो है उसका हथजोड़ी का उसको घिसकर पेट पे लेप करने से जो गर्भ है नष्ट हो जा हो जाता है। किंतु यह प्रयोग चिकित्सक ये के परामर्श से ही आपको करना चाहिए और इसमें बहुत सावधानी बरतनी चाहिए। इसका कारण यह है किसी महिला को इसके प्रभाव से गर्भपात के बाद कुछ दिनों में उसके मूर्छा या हिस्टीरिया की व्याधि लग जाती है, इसलिए गर्भ निवारण या गर्भपात के लिए इसका प्रयोग जो है सावधानी से करें, गलती से ना करें, इस तरह से ना करें जिसकी वजह से जो है स्त्री को जो है समस्या हो जाए। तो ये थी हथजोड़ी जो एक बहुत ही तांत्रिक और बहुत ही जो है औषधि प्रयोगों वाली एक जड़ी बूटी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों में, दोस्तों को भी बताएं, उनका भी, उनसे भी सब्सक्राइब करवाएं। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।